नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे डीएलएड first semester 2022 बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया बहुविकल्पीय प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें paper की दृष्टि से जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको PART2 में अति लघु उत्तरीय प्रश्न, PART3 में लघु उत्तरीय प्रश्न देखने को मिलेगा। एक और महत्वपूर्ण बात दोस्तों कि हमारा जो बाल विकास का paper होता है वो 50 नंबर का होता है, जिसमें से पास होने के लिए आपको 25 नंबर लाना जरूरी है। अगर आप गलती से 24 नंबर लाते हैं तो भैया आपके रिजल्ट में फेल लिखकर आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के बहुविकल्पीय प्रश्नों को। पहला क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि बाल विकास के अंतर्गत निम्नलिखित आयु वर्ग है 0 से लेकर दोस्तों 18 वर्ष तक, ठीक है, यहाँ पर आप विकल्प सही होगा। अगला क्वेश्चन, बाल विकास उपयोगी है, देखिए बालकों एवं शिक्षकों दोनों के लिए, ठीक है, यहाँ पर मतलब सब विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या रहा कि बाल विकास का तात्पर्य है क्रमिक परिवर्तन से, ठीक है, यहाँ पर द विकल्प सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन आता है कि शैशवावस्था का काल है जन्म से लेके कब तक, 6 वर्ष तक, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य को जो कुछ भी बनना होता है प्रारंभ के 4-5 वर्षों में बन जाता है, यह कथन किसका है? यह कथन हमारा फ्रायड का है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, 20वीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा किसने दोस्तों? क्रो एवं क्रो ने। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, शैशवावस्था में काम प्रवृत्ति प्रबल होती है, ये बात जरा ध्यान रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालक प्रथम 6 वर्षों में बाद के 12 वर्षों का दूना सीख लेता है, यह आंसर किसका दोस्तों? गेसेल का। अगला क्वेश्चन, शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है कहा है, किसने कहा है ये? वैलेंटाइन ने कहा है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, किशोरावस्था का काल होता है कितना? 12 से लेकर 18 वर्ष तक। फिर अगला क्वेश्चन, किशोरावस्था प्रबल दबाव, तनाव, तूफान एवं संघर्ष का काल है, ये दोस्तों किसने कहा है? हॉल का। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, बुद्धि का विकास लगभग पूर्ण हो जाता है कब दोस्तों? किशोरावस्था में। फिर अगला क्वेश्चन, किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, यह कथन किसका है? यह कथन है राज का हमारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है, किसका कथन है दोस्त ये? किर्कपैट्रिक का, ठीक है, इसको जरा ध्यान रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन, मानसिक स्वतंत्रता एवं विद्रोह की भावना प्रबल होती है कब? किशोरावस्था में। तो देख सकते हैं भैया किशोरावस्था तक इतने क्वेश्चन बन रहे हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, काम समस्त जीवन का नहीं तो किशोरावस्था का अवश्य ही मूल तथ्य है, कथन है हमारा ये राज का, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपराधिक प्रवृत्ति का सर्वाधिक विकास होता है कब? किशोरावस्था में, ठीक है ना। फिर अगला क्वेश्चन आता है हमारा, बाल्यावस्था का काल होता है कितना? 6 से लेकर 12 वर्ष तक।
फिर अगला क्वेश्चन, रास के अनुसार बाल्यावस्था की सबसे प्रमुख विशेषता है शारीरिक और मानसिक स्थिरता, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, बाल्यावस्था जीवन का अनोखा काल है, किसने कहा है? कोल एवं ब्रूस ने, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आता है हमारा, शैशवावस्था में बालक का भार बालिका से क्या हो जाता है? अधिक हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर, नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या होती है, कितनी होती है? 270, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन, बालक के नैतिक विकास का तात्पर्य है उसका चारित्रिक विकास से। फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, किशोरावस्था को किस विद्वान ने उथल पुथल की अवस्था कहा है? इसका आंसर होगा स्टेनले हॉल। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार रिपीट होता है paper में, आप देखेंगे भी आगे वीडियो में भी। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, एक ऐसी मानसिक प्रक्रिया जिसमें बालक या व्यक्ति किसी नई परिस्थिति का सामना करने अथवा किसी समस्या का समाधान करने में अपने पूर्व अनुभव का प्रयोग करता है कहलाता है। यह कहलाता है दोस्तों चिंतन। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, वाटसन ने प्राथमिक संवेगों के सिद्धांत के अंतर्गत शिशुओं के भीतर जन्म से ही विद्यमान कितने संवेगों को बताया? इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा तीन। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिशु का शारीरिक विकास तीव्र गति से होता है कब? प्रथम तीन वर्षों में। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, आवाज में भारीपन आता है कब आता है? किशोरावस्था में, ठीक है, तब आपकी आवाज भारी होने लगती है। अगला क्वेश्चन, मानसिक विकास अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंचता है कब? 215 से लेकर 20 वर्ष की आयु में। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहा, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है, यह कथन किसका दोस्त? ये कथन है हमारा अरस्तु का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खेल का मैदान बालक का निर्माण स्थल है, यह कथन है हमारा स्किनर का। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित अवस्था, यह कथन दिया है वुडवर्थ ने दिया, ठीक है, यहाँ पर सब विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन आ गया कि संवेगों की संख्या होती है कितनी होती है? ये होती है हमारी चौदह, फोर्टीन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चरित्र आदतों का मतलब पुंज है या कथन है? इस्माइल का, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, बालक के आत्मकेंद्रित व्यवहार का आरंभ उसकी निम्नलिखित अवस्था में होता है, कब होता है दोस्तों? शैशवावस्था में। इसको जरा टिक करेंगे हम लोग। फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे कि मूल प्रवृत्तियों की संख्या होती है कितनी? चौदह होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन अभी देखिए आपने देखा था, संवेग की संख्या भी चौदह है, मूल प्रवृत्तियों की संख्या भी चौदह हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतीस नंबर की संवेग सभी प्रकार के विकास की रीढ़ है, यह कथन है पावलोव का, ठीक है। यहाँ पर आप विकल्प को टिक करेंगे। तो दोस्तों अड़तीस नंबर क्वेश्चन हमारा क्या रहा है कि नैसर्गिक संवेग है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा सब विकल्प होगा आश्चर्य, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, सामाजिक विकास का सही अर्थ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि समाज के अनुकूल चरित्र निर्माण, ठीक है, इसको हम ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा प्रकार मनोवैज्ञानिक है, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों बहिर्मुखी, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, क्रेचमर ने कितनी तरह से व्यक्तित्व बताए, तो सही आंसर होगा दोस्तों हमारा चार तरह से।
अगला क्वेश्चन, यंग ने व्यक्तित्व के प्रकार बताए हैं, कौन कौन से दोस्तों? मनोवैज्ञानिक आधार पर, ठीक है, यहाँ ब विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आत्मकेंद्रित व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है कैसा दोस्तों होता है? ये होता है हमारा अंतर्मुखी। फिर अगला क्वेश्चन हमारा आता है, सुसमायोजित व्यक्ति का लक्षण नहीं है लोगों को बाधा पहुँचाने वाला। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर द विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला प्रश्न हमारा क्या रहा कि कल्पना की सामग्री स्मृतियाँ हैं, ऐसा कथन किसका है दोस्तों? तो इसका आंसर होगा बोरिंग व अन्य, ठीक है, यहाँ पर अ विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, डीबी के अनुसार तर्क के सोपान है, तो सही आंसर होगा दोस्तों हमारा द विकल्प, कितने सोपान है? पांच। फिर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा, चिंतन के साधनों में से एक है, क्या आंसर होगा दोस्तों हमारा? संकेत, यहाँ पर अ विकल्प सही आंसर होगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आता है हमारा, तर्क के मुख्यतः प्रकार होते हैं, कितने होते हैं दोस्तों? ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, अ विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू है, ऐसा कथन किसका है? ये दोस्त हमारा रास का कथन है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास के कितने अवस्थाओं का वर्णन किया है? तो सही आंसर होगा दोस्तों ब विकल्प चार, ठीक है ना। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, टर्मन के अनुसार प्रतिभाशाली व्यक्ति की बुद्ध लब्धि कितने से अधिक होती है? तो सही आंसर होगा दोस्तों 140। अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, बुद्धि वह शक्ति है जो हमें समस्याओं का समाधान करने और उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्षमता देती है। उपयुक्त कथन है किसका दोस्त? ये कथन है हमारा वुडरो का। फिर अगला क्वेश्चन आता है, यदि किसी बालक की शारीरिक आयु 10 वर्ष तथा मानसिक आयु 12 वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी कितनी होगी दोस्तों? 120। यहाँ पर ब विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, बुद्धि का त्रियामी सिद्धांत किसने दिया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों हमारा ब विकल्प गिलफोर्ड। फिर अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, बुद्धि का एक कारक सिद्धांत प्रतिपादित किया था, इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों होगा विनय, ठीक है, यहाँ पर स विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा ब विकल्प वुंट ने। फिर हमारा अगला क्वेश्चन आता है कि स्टैनफोर्ड बिने स्केल का विकास किस देश में किया गया था? इसका सही आंसर होगा दोस्त हमारा अ विकल्प अमेरिका में। फिर अट्ठावन नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? स्पीयरमैन। जी हाँ दोस्तों, देखिए ये सब क्वेश्चन आंसर बिल्कुल रट लीजिए, क्योंकि आपको ऐसे प्रश्न यूपी टेट सुपर टेट में भी देखने को मिलेगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण व्यक्तित्व का मापन करता है? ये होगा दोस्त हमारा टी ए टी। अगला क्वेश्चन, व्यक्तित्व मापन की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? प्रक्षेपण, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, मनोविश्लेषणात्मक उपागम का प्रतिपादन किसने किया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों हमारा क्रानबेक। ठीक है, सब विकल्प को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रासंगिक टपंत बोधि परीक्षण का निर्माण किया गया किसने दोस्तों? मोर्गन एंड मरे। ठीक है, इसको यहाँ पर हम टिक करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, टीएटी से व्यक्ति का कौन सा गुण मापा जाता है? इसका आंसर होगा दोस्तों ब विकल्प व्यक्तित्व। फिर अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, स्प्रेंगर ने कितने प्रकार से व्यक्तित्व बताए हैं? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ब विकल्प छह प्रकार से। फिर अगला क्वेश्चन आता है, टीएटी परीक्षण की कार्ड संख्या है क्या दोस्तों? दस प्लस दस प्लस दस। ठीक है, यहाँ पर ब विकल्प सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, छियासठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण व्यक्तित्व का मापन करता है? इसका आंसर फिर से वही हमारा टीएटी। अगला क्वेश्चन आता है, सीखना विकास की प्रक्रिया, यह कथन किसका है? वुडवर्थ का। ठीक है, इसको जरा ध्यान में रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, सीखना सामंजस्य की प्रक्रिया है, किसने कहा है? ये कहा है दोस्तों स्किनर ने। यहाँ पर द विकल्प हमारा सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन आता है उनहत्तर नंबर, निम्न में से सीखने की विशेषता नहीं है क्या दोस्तों? सीखना सहज व्यवहार है। ठीक है, ये सब विकल्प सही आंसर है। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, सीखने को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है क्या होगा दोस्तों हमारा? प्रेरणा। ठीक है, इसको टिक करेंगे। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, करके सीखना सीखने की सबसे महत्वपूर्ण विधि है, किसने कहा है? ये दोस्तों कहा हमारा फ्रॉबेल ने। ठीक है, यहाँ पर अविकल्प सही आंसर होगा। फिर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आता है बहत्तर नंबर, सीखने का सही परिभाषा है अनुभव और प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन। यहाँ पर सब विकल्प सही आंसर होगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या रहा देखिए, सीखने के नियम का प्रतिपादन किया है किसने दोस्तों? थार्नडाइक ने। यहाँ पर आप विकल्प सही आंसर होगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, थ्योरीज ऑफ लर्निंग पुस्तक है किसकी दोस्तों? हिलगार्ड की। ठीक है, यहाँ पर ब विकल्प को टिक करेंगे। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, अभ्यास और अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन कहलाता है क्या दोस्तों? इसको हम कहते हैं अधिगम। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, पहली परिस्थिति में प्राप्त करना ज्ञान, कुशलता, आदतों व अन्य क्रियाओं का दूसरी परिस्थिति में प्रयोग करना स्थानांतरण है, यह कथन किसका है? ये दोस्तों हमारा है कोलिसनिक का। ठीक है, यहाँ पर सब विकल्प सही आंसर होगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा, सामान्यीकरण के सिद्धांत के प्रतिपादक है कौन है दोस्त? ये हमारा सी एच जेड। ठीक है, इसको जरा टिक करेंगे। तो एक एक क्वेश्चन आप लोग याद करते हुए चलिएगा, कोई भी प्रश्न आपसे छूटना नहीं चाहिए। अगला प्रश्न आता है हमारा, स्थानांतरण के मुख्य प्रकार हैं कौन से दोस्तों? कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार के। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन देखिए, किसी विषय, कार्य अथवा परिस्थिति में अर्जित ज्ञान द्वारा अन्य किसी कार्य, विषय अथवा परिस्थिति में लाभ प्राप्त होना कहलाता है अधिगम अंतरण। ठीक है, यहाँ पर द विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन आता है हमारा, मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ब विकल्प मोटम से। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, प्रेरणा के प्रकार हैं। कितने दोस्तों? ये हमारे दो प्रकार के हैं, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, प्रेरणा का तात्पर्य है सजीव प्रयास, कथन है किसका है दोस्त? ये हमारा एवरिल का है, ठीक है। यहाँ पर सब विकल्प को टिक करेंगे। फिर तिरासी नंबर क्वेश्चन क्या देखिए, व्यक्ति में विद्यमान वह शक्ति जिसके कारण वह किसी कार्य को करने अथवा न करने के लिए बाध्य हो जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्त? इसको बोलते हैं हम अभिप्रेरणा, ठीक है। यहाँ पर आप विकल्प सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अवधान मुख्यतः प्रकार का होता है, कितने प्रकार का दोस्त? ये होता है हमारा दो प्रकार का, ठीक है। यहाँ पर आप विकल्प को टिक करेंगे। फिर देखिए पचासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, अभिरुचि मुख्यतः प्रकार की होती है, कितने दोस्त? ये भी हमारी दो प्रकार की, यहाँ पर आप विकल्प सही है। फिर छियासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा, स्मृति एक आदर्श पुनरावृत्ति है, यह कथन दोस्तों किसका? ये हमारा है स्टाउट का, ठीक है, इसको टिक करेंगे। सत्तासी नंबर क्वेश्चन देखिए, स्मृति का अंग नहीं है, आपको यह बताना, तो सही आंसर होगा हमारा चिंतन, ठीक है। फिर अट्ठासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, ऐसी मानसिक प्रक्रिया जिसमें व्यक्ति पूर्व में धारण या याद किए गए सामग्री को पुनः स्मरण करने में असमर्थ हो जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्त? इसको बोलते हैं विस्मरण, ठीक है। फिर नवासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, सांख्यिकी गणना का विज्ञान ने परिभाषा दी है, किसने दोस्तों? बाउले ने, ठीक है। यहाँ पर सब विकल्प को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, सांख्यिकी का जन्मदाता कहा जाता है किसको? आकेनन वाल को, ठीक है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन हमारा क्या रहा, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं, आपको यह बताना है। तो देखिए सांख्यिकी व्यक्तित्व इकाइयों का अध्ययन करती है, जो सत्य नहीं है, सही नहीं, मतलब वही कथन यहाँ पर हमें बताना था, ठीक है ना। फिर अगला क्वेश्चन जरा देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर बानवे नंबर आई का अर्थ है क्या होगा दोस्त, ये आप देख सकते हैं, ये ब विकल्प हमारा सही आंसर है। तो हर एक क्वेश्चन को याद करते हुए समझते हुए चलिएगा। तिरानवे नंबर क्वेश्चन, चित्र लेखों द्वारा आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण की विधि को विकसित किया था किसने दोस्तों? डॉक्टर ओटो न्यूरक ने। यहाँ पर ब विकल्प सही आंसर होगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन क्या है कि कौन सा माध्य स्थिति माध्य या पॉजिटिवनल एवरेज है? तो इसका जो दोस्तों सही आंसर होगा यहाँ पर होगा हमारा माध्यिका, ठीक है। यहाँ पर ब विकल्प को टिक करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, श्रेणी का प्रत्येक पद गणना में सम्मिलित होता है समांतर माध्य में, ठीक है। यहाँ पर ब विकल्प सही आंसर होगा। छियानवे नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा, यदि तीन चार एक्स और आठ की माध्यिका पांच है तो एक्स का मान होगा, तो यहाँ पर दोस्तों आंसर आएगा छह, ठीक है। तो दोस्तों हमने देखिए माध्यिका की पूरी वीडियो बना रखी है, तो हमारी जो मैथ की part one टू और थ्री सीरीज है ना, उसको आप लोग जरूर देखिएगा, ठीक है, जिससे आप लोग बिल्कुल चुटकी में ये सारे क्वेश्चंस के आंसर निकाल पाएंगे। सत्तानवे नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि अगर संख्याओं का माध्य पंद्रह पाया गया, यदि दो संख्याएं दस और तथा बारह मतलब निकाल दी जाए तब शेष संख्याओं का माध्य होगा, तो सही आंसर आएगा पंद्रह, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन के आंसर आपको वहां पर मिलेंगे बिल्कुल solution के साथ। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन, समांतर माध्य की गणना के लिए वर्गांतर होने चाहिए, कैसे दोस्तों? उपयुक्त सभी संभव, मतलब समान होने चाहिए, समावेशी या असमान, मतलब यहाँ पर दोस्तों हमारा द विकल्प सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन आता है हमारा, यदि समांतर माध्य और बहुलक क्रमशः पैंतीस दशमलव चार तथा बत्तीस दशमलव एक है तब माध्यिका होगी। क्या होगी दोस्तों? चौंतीस दशमलव तीन यहाँ पर सही आंसर होगा। फिर सौ नंबर क्वेश्चन देखिए, किसी माध्य की गणना में श्रेणी का प्रत्येक मूल्य सम्मिलित नहीं होता है। क्या दोस्तों मतलब बहुलक? यहाँ पर हमारा स विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा 101 नंबर, औसत गति, चलन, वेग आदि की गणना में प्रयुक्त होता है। क्या होता है दोस्तों हमारा? हरात्मक माध्य। 102 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित आकार का बहुलक ज्ञात कीजिए, जो संख्या सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो जाए। तो यहाँ पर आंसर छह दिया गया है, इसको ठीक करेंगे। जरा देखते हैं, देखिए छह एक बार यहाँ आया, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, ठीक है। तो मतलब छह दोस्तों हमारे कितनी बार रिपीट हो रहा है? तीन बार। और कोई भी संख्या आप देखेंगे दोस्तों तो वो तीन बार रिपीट यहाँ पर नहीं होगी। अगला क्वेश्चन देखिए जरा, ठीक है, हमारे 103 नंबर क्वेश्चन क्या रहा? पदों के योग में पदों की संख्या से भाग देने पर जो प्राप्त होता है कहलाता है, उसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं माध्य, ठीक है। और आप देख सकते हैं 2015 में क्वेश्चन पूछा गया था। अब जरा देखते हैं 2021 में कौन कौन से क्वेश्चन paper में आए थे, ठीक है। बाल मनोविज्ञान बालक के व्यवहार एवं अनुभव का विज्ञान है, ये कथन दोस्तों किसका है? ये कथन दोस्तों हमारा है स्किनर का। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं 105 नंबर, मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, यह कथन है किसका दोस्त? यह कथन हमारा वाटसन का है। अगला क्वेश्चन देखिए, बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र है आईक्यू बराबर मानसिक आयु बटे में वास्तविक आयु गुणे सौ, ठीक है, इसको जरा ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन ऐसे paper में आ जाते हैं। 107 नंबर क्वेश्चन, बालक बाल विकास का प्रत्यक्ष संबंध बाल व्यवहार से है, यह कथन किसका है? यह है दोस्तों हमारा गैरिसन का। 108 क्वेश्चन नंबर क्या रहा हमारा, जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाओं का वर्णन किया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ब विकल्प, आंसर ये हमारा चार, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, बाल विकास का तात्पर्य है क्रमिक परिवर्तन से, तो दोस्तों हमारा द विकल्प सही आंसर होगा। 110 नंबर क्वेश्चन क्या है, वह मानवीय योग्यता जिसके द्वारा व्यक्ति किसी नवीन रचना या विचार को प्रस्तुत करता है कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्त? ये बुद्धि कहलाती है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, बुद्धि का त्रियामी सिद्धांत किसने दिया है? तो सही आंसर होगा हमारा स्पीयरमैन ने, द विकल्प सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, टी ए टी परीक्षण की कार्ड संख्या है क्या दोस्तों? दस प्लस दस प्लस दस, अभी आपने ये क्वेश्चन देखा था। 113 नंबर क्वेश्चन, अभ्यास और अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन कहलाते हैं, क्या दोस्तों कहलाता है? ये कहलाता है हमारा अधिगम। फिर अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, भाटिया बैटरी परीक्षण संबंधित है किससे दोस्तों? ये हमारी बुद्धि से संबंधित है। 115 नंबर क्वेश्चन, यदि किसी बालक की मानसिक आयु 15 वर्ष है और वास्तविक आयु 10 वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी कितनी होगी दोस्तों? सब विकल्प से 150। अभी दोस्तों आप थोड़ी देर पहले देखिए आपने फार्मूला यहाँ पर पढ़ा था, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु, ठीक है। तो इसको कैसे निकालेंगे हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर मानसिक आयु दिया है 15, वास्तविक आयु 210 है, गुणे में हम 100 कर देंगे, एक जीरो से एक जीरो कट गया, पंद्रह गुणे दस एक सौ पचास, ऐसे दोस्तों हमारा आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूच के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं कौन दोस्तों? कोहलर है।
अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहा? प्रेरणा कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया कथन है। किसका दोस्त ये है हमारा गुड का। इसको जरा टिक करेंगे हम लोग। फिर अगला क्वेश्चन देखिए 118 नंबर, चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू है, कथन है। ये दोस्त हमारा राज का कथन है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए टोटल हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न हो चुके हैं। आप जरा देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन भैया पिछले विगत वर्षों में पूछे गए थे परीक्षाओं में। तो 2017 में जरा देखिए कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। तो सबसे पहले दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि बाल विकास की अवस्थाएँ होती हैं कितनी दोस्त यहाँ पर? तीन, इसको टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन, बाल मनोविज्ञान का सर्वाधिक महत्व है कहाँ पर दोस्तों? बाल विकास एवं बाल शिक्षा की दृष्टि से, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या रहा, किशोरावस्था बड़े बल, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था, यह कथन किसका है? यह दोस्त हमारा स्टैनले हॉल का। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, प्रयास तथा त्रुटि सिद्धांत के प्रतिपादक हैं कौन है दोस्तों? ये है हमारे थॉर्नडाइक, इनको टिक करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन, केंद्रीय प्रवृत्ति का मापक नहीं है, तो सही आंसर होगा दोस्तों हमारा प्रसार, इसको टिक करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, किशोरावस्था की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है, क्या है दोस्तों इसका सही आंसर? परिवर्तन। अगला क्वेश्चन, बाल विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है, सही आंसर होगा दोस्तों हमारा संस्कृति, इसको टिक करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, अभ्यास और अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाला परिवर्तन कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्तों? ये हमारा अधिगम कहलाता है। पदों के योग में पदों की संख्या से भाग देने पर जो प्राप्त होता है कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्तों? अभी देखा था इस क्वेश्चन को हमने ना, माध्य। बालकों में स्वतंत्रता की आकांक्षा किस अवस्था में प्रबल हो जाती है? कौन सी अवस्था होती है दोस्तों? ये होती है हमारी किशोरावस्था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, जिन तथ्यों को भूतकाल में सीखा जा चुका है उन्हें स्मरण करना ही स्मृति है, यह कथन है। ये दोस्त हमारा वुडवर्थ का कथन है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, सी ए टी परीक्षण किस आयु के बच्चों के व्यक्तित्व का मूल्यांकन करने हेतु प्रयुक्त होता है? तीन से लेकर ग्यारह वर्ष तक के बच्चे, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन, संवेग का प्रकार नहीं है, तो सही आंसर होगा दोस्तों हमारा सविकल्प ध्यान। फिर अगला क्वेश्चन आता है हमारा कि प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि होती है कितनी दोस्तों? 140 से भी अधिक होती है। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, पियाजे के अनुसार बालक के संज्ञानात्मक विकास की स्थितियाँ हैं कितनी दोस्तों हमारी? चार है, ठीक है ना। तो हर एक क्वेश्चन को याद करते हुए आपको चलना है। अब जरा देखते हैं कि 2018 का क्वेश्चन paper में कौन-कौन से प्रश्न बने थे बहुविकल्पीय प्रश्न। किशोरावस्था को गंभीर उथल पुथल की अवस्था कहा है, किसने कहा था? स्टैनले हॉल। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु बराबर सौ सूत्र से मापन किया जाता है, किसका दोस्तों? बुद्धि लब्धि का। तो देखिए कुछ क्वेश्चन paper में कुछ प्रश्न बिल्कुल आसान आ जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, वह मानसिक योग्यता जिसके द्वारा व्यक्ति किसी नवीन रचना को प्रस्तुत करता है कहलाता है सृजनात्मक। ठीक है, यहाँ पर स विकल्प हमारा सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, शारीरिक रचना, बुद्धि, रुचि, व्यक्तित्व आदि में से एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से भिन्न होना कहलाता है व्यक्तिगत भिन्नता। यहाँ पर द विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संज्ञानात्मक क्षमता की कमी से व्यक्तित्व को कठिनाई होती है बौद्धिक विकास में। यहाँ पर दोस्तों हमारा जो ब विकल्प वो सही आंसर होगा। फिर आता सिगमंड फ्रायड द्वारा प्रतिपादित व्यक्तित्व विकास के सिद्धांत को कहा जाता है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। यहाँ पर सब विकल्प दोस्तों हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। सातवां क्वेश्चन, परोक्ष वस्तुओं के संबंध में चिंतन कहलाता है क्या दोस्तों? स्मृति। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आता है हमारा आठ नंबर कि किसी समस्या का समाधान करने के लिए गत अनुभवों को नए ढंग से समायोजित किया जाना कहलाता है क्या दोस्तों? ये कहलाता है हमारा तर्क। फिर अगला क्वेश्चन, किसी के द्वारा विभिन्न परिस्थितियों में समायोजन कहलाता है क्या दोस्तों? उपरोक्त सभी, मतलब शारीरिक स्वास्थ्य, संवेगात्मक विकास, मानसिक स्वास्थ्य। ठीक है, यहाँ पर द विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सीखने की मात्रा तथा समय के संबंध को चित्रांकित करने वाली वक्र रेखा कहलाती है क्या दोस्तों? यह अधिगम वक्र कहलाती है। फिर अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा, जब कोई बालक सीखने को तत्पर होता है तब वह चीजों को जल्दी से सीखता है। यह थॉर्नडाइक के सीखने के किस नियम के अंतर्गत आता है? तो सही आंसर होगा दोस्तों हमारा तत्परता का नियम। ठीक है, यहाँ पर ब विकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, सीखने के किस सिद्धांत के अंतर्गत व्यक्ति संपूर्ण परिस्थिति के प्रत्यक्षीकरण के आधार पर सीखता है? सही आंसर होगा हमारा अनुकरण का सिद्धांत। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन देखिए, वे प्रेरक जिन्हें व्यक्ति अपने प्रयासों से प्राप्त करता है कहलाता है अर्जित प्रेरक। ठीक है, यहाँ पर अविकल्प सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन आता है हमारा कि अधिगम, धारण, पुनःस्मरण तथा पहचान आदि प्रक्रियाएं आती हैं, स्मृति के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, हर एक क्वेश्चन को याद करते हुए चलना है। वह प्राप्तांक जो किसी प्रदत्त को दो बराबर भागों में बांटता है कहलाता है समांतर माध्य कहलाता है। ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। अब जरा देखते हैं दोस्तों 2019 में कौन कौन से क्वेश्चन paper में आए थे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आया था कि जिस प्रकार शारीरिक विकास के लिए भोजन का महत्व है उसी प्रकार सामाजिक विकास के लिए शिक्षा का। यह कथन किसका है? यह कथन दोस्त हमारा है ड्यूवी का। ठीक है, यहाँ पर ब विकल्प सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विकास को प्रभावित करने वाला कारक है, मतलब बुद्धि है, यौन है, अंतःस्रावी ग्रंथि है, मतलब उपयुक्त सभी सही आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, टोली की आयु कहते हैं किसको दोस्तों? बाल्यावस्था को। ठीक है, यहाँ पर हमारा ब विकल्प सही आंसर होगा। फिर देखिए, मनुष्य को जो कुछ बनना होता है प्रारंभ के चार पांच वर्षों में ही बन जाता है। यह कथन किसका है दोस्तों? यह कथन हमारा फ्रायड का। फिर पांचवा क्वेश्चन क्या रहा, बाल्यावस्था में शिक्षा का क्या स्वरूप होना चाहिए? खेलों एवं रचनात्मक कार्यों के माध्यम से शिक्षा दी जानी चाहिए। यहाँ पर ब विकल्प हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, बालक के मानसिक विकास के लिए शिक्षक को करना चाहिए क्या दोस्तों? स्नेह और मतलब सहानुभूति पूर्ण व्यवहार, सदाचारण प्रस्तुत करना, उपयुक्त शिक्षण विधि का प्रयोग करना, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर द विकल्प हमारा बिल्कुल करेक्ट है, उपयुक्त सभी वाला। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा में सृजनात्मक का प्रयोग किस रूप से होता है? तो इसका आंसर होगा चिंतन, स विकल्प सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, कल्पना के विकास के लिए शिक्षा में निम्न बातों पर ध्यान देना चाहिए। कौन सा उपयुक्त सभी, मतलब कौन कौन सी बातें जरा देख लेते हैं। भाषा विकास पर ध्यान, कहानी सुनाना, सुनना और काल्पनिक खेलों एवं क्रियाओं के लिए अवसर। फिर अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या, थॉर्नडाइक ने दिया क्या दिया दोस्तों? प्रभाव का नियम दिया, अभ्यास का नियम दिया, तत्परता का, मतलब उपयुक्त सभी। फिर अगला क्वेश्चन आया paper में कि प्रेरणा होती है क्या होती है दोस्तों? विकल्प अ और ब, मतलब सकारात्मक नकारात्मक दोनों, तो स विकल्प हमारा सही आंसर होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, जीन पियाजे द्वारा बालक के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं में वर्णन किया गया है, कितनी दोस्तों? चार। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम स्थानांतरण के सिद्धांत है, मानसिक शक्तियों का सिद्धांत, समान तत्वों का सिद्धांत, सामान्यीकरण का सिद्धांत, उपयुक्त सभी। तो सही आंसर हमारा उपयुक्त सभी। फिर अगला क्वेश्चन है, वह प्रेरक जिन्हें व्यक्ति अपने प्रयासों से प्राप्त करता है कहलाता है, इसको बोलते हैं हम लोग अर्जित प्रेरक। अगला क्वेश्चन देखिए, स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, यह कथन किसका है? यह कथन हमारा वुडवर्थ का है। फिर अगला क्वेश्चन हमारा है, आंकड़ों के प्रकार हैं, अवर्गीकृत व वर्गीकृत। ठीक है, यहाँ पर सब विकल्प सही आंसर होगा। तो दोस्त यहाँ पर हमारे बहुविकल्पी सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसके बाद आप लोग PART2 में देखेंगे अति लघु उत्तरीय प्रश्न और PART3 में देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, जिसके बाद आप 50 में 50 नंबर paper में स्कोर कर पाएंगे। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.